Hello everyone, welcome to study journey vlogs. Friends, मेरा भी जो KVS PRT का पेपर था वो हो चुका है, तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ मेरा एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ कि मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा। तो देखिए फ्रेंड्स, मेरा जो एग्ज़ाम था वो मैं पहले आपको बता देती हूँ कि 24 फरवरी को था और इवनिंग शिफ्ट में था। अब मैं आपको कुछ क्वेश्चन बता रही हूँ। और हाँ फ्रेंड्स, एक बात और बताना चाहूँगी वीडियो स्टार्ट करने से पहले कि मैंने जो टीजीटी का एग्ज़ाम दिया था वो मुझे as compare to PRT easy लग रहा था और कल वाला पेपर मुझे हार्ड लग रहा था। बाकी सभी बोल तो ये रहे थे कि पेपर बहुत इजी आ रहा है, इजी आ रहा है। अब पता नहीं मेरे साथ ही ऐसा था या मेरी शिफ्ट में ही ऐसा था। बता रहे हैं कि 24 को जो पेपर बने हैं वो हार्ड बने हैं, तो हो सकता है। तो उनमें से कुछ क्वेश्चन मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करते हैं पेडागोजी की। तो पेडागोजी में मेरे पास क्या क्वेश्चन थे कि जो आत्मकेंद्रित चरण का संबंध है वो किस एज से है, इसके अंदर एज पूछ रखी थी, सेल्फ सेंटर्ड एज। उसके बाद संवेगात्मक विकास, नैतिक एंड धार्मिक प्रशिक्षण, जो हमारे इमोशनल डेवलपमेंट होते हैं उनके अंदर जो नैतिक और धार्मिक प्रशिक्षण है वो कैसे दिया जाना चाहिए, उसको व्यक्तिगत छोड़ देना चाहिए या फिर समूह खुद देगा, कुछ ऐसा करके था। तो अगर आप लोगों को इनके आंसर आते हैं तो आप लोग मुझे कमेंट में बता सकते हैं। और आप फ्रेंड्स, मैंने ये क्वेश्चन वही नोट किए हैं जो कि मुझसे थोड़े से मैं पजल हो रही थी उनमें, ठीक है। साथ में बाकी और भी क्वेश्चन है, ठीक है। एक पूछ रखा था किशोरावस्था में आकर्षण जो होता है वो सेम सेक्स होता है, बोथ सेक्स होता है, अपोजिट सेक्स होता है। मूर्त संक्रियात्मक अवस्था थी जो पियाजे की, उससे क्वेश्चन पूछा हुआ था कि किस अवस्था, कौन सी एज में होती है। साथ में सृजनशीलता से क्वेश्चन पूछा गया था। एक क्वेश्चन था कि जो मानव विकास है वो के, किसके अंतर्गत आएगा, किस शाखा के अंतर्गत आएगा, साइकोलॉजी, सोशियोलॉजी या और भी कुछ था, बायोलॉजी, ऐसे करके चार ऑप्शन थे। जो मानव विकास है वो किस शाखा के अंतर्गत आता है। जो प्रशस्ति की भावना है, अवार्ड देने की जो भावना है, जो एटीट्यूड वाली जो फीलिंग्स होती हैं वो कौन से विकास में आती है, ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ था। वो सामाजिक विकास में आती है, भावनात्मक विकास में आती है, इस तरह से करके क्वेश्चन था। एकल अवलोकन में कितने व्यवहार शामिल किए जाते हैं। अनुभवात्मक अधिगम को प्राथमिकता क्यों नहीं दी जाती, जो एक्सपेरिमेंटल लर्निंग है उसको प्राथमिकता क्यों नहीं दी जाती, वो ज़्यादा महंगी होती है या उससे आउटपुट इतनी नहीं आ पाती, ऐसे करके उसके ऑप्शन थे। और हाँ फ्रेंड्स, ये सच है कि दो ऑप्शन में आके कन्फ्यूजन बन रहा था कि इसको टिक करें या इसको टिक करें, जो कि KVS TGT में भी था मेरे साथ। उसके पास उसके बाद पेडागोजी का अर्थ पूछा हुआ था कि पेडागोजी का अर्थ क्या होता है, ये क्वेश्चन तो पहले भी रिपीट हो चुका था। स्कूल से क्वेश्चन आए थे, काउंसलिंग से एक क्वेश्चन था, एनसीएफ 2005 से क्वेश्चन था, आरटीई से क्वेश्चन था, और जो एक पूछा गया था कि जो विकलांग जो व्यक्ति होते हैं उनको जो फ्री एजुकेशन है वो किस एज तक दी जाती है। जैसे कि जो आरटी है उसके अंदर तो 6 से 14 है, लेकिन वैसे जो विकलांग है उनको 6 से 18 वर्ष तक दी जाती है। तो ये क्वेश्चन भी उसके अंदर था। तो फ्रेंड्स, ये तो मैंने बात की आपको पेडागोजी की। फ्रेंड्स, पेडागोजी मुझे टीजीटी के कंपेयर इस वाले पेपर में हार्ड लगी। अब मुझे नहीं पता हार्ड आ ही रही थी या मुझे ही हार्ड लगी है, इसका तो अब आने वाले टाइम में ही पता लगेगा, ठीक है।
इंग्लिश की बात करते हैं, जो इंग्लिश जो कॉमन जो जो जनरल पेपर था उसके अंदर एक क्वेश्चन पूछा गया था, he may relax when he finish work. इसके अंदर जो हमारी क्लोज होगी वो कौन सी क्लोज होगी, ठीक है। क्लोज से क्लोज से क्वेश्चन थे, वॉइस से क्वेश्चन थे, नरेशन से थे, पार्ट्स ऑफ स्पीच से थे, एरर से क्वेश्चन थे, सिनोम्स थे, ठीक है। तो ये सब क्वेश्चन इंग्लिश में पूछे गए थे और यही मैंने आपको टीजीटी में बताया था कि टीजीटी में भी यही पूछे पूछे गए थे और मैंने आप लोगों को बोला भी था कि क्लोजेज हो गई, वॉइस नरेशन हो गई, पार्ट्स ऑफ स्पीच हो गया, अच्छे से कर लेना, वही क्वेश्चन रिपीट हो रहे थे। हिंदी थी, हिंदी बहुत ही ईजी थी। एक आँख का पर्यायवाची पूछा हुआ था जो मुझे याद है, एक तत्सम तद्भव से क्वेश्चन था, एक पैराग्राफ से चार पांच क्वेश्चन थे, पैराग्राफ बहुत ही ईजी था। उसके बाद बात करते हैं जो सब्जेक्ट कंसर्न में जो हिंदी आई थी उसके अंदर हमारा क्या आया था। फ्रेंड्स, मैंने एनसीईआरटी की समरी तो पढ़ ली थी क्योंकि इक्कीस को पता लग गया था कि एनसीईआरटी की समरी पूछी जा रही है, लेकिन मेरे साथ क्या हुआ कि एनसीईआरटी समरी के तो तीन क्वेश्चन आए थे और शायद साथ में दो तीन क्वेश्चन किसके आ गए, राइटर के आ गए। तो राइटर मैंने नहीं पढ़े थे क्योंकि मुझे लग रहा था शायद राइटर से क्वेश्चन नहीं पूछेगा, लेकिन राइटर से क्वेश्चन बन गए थे। और वैसे भी फ्रेंड दो दिन में कोई कितना ही पढ़ सकता है, समरी पढ़ ली थी, साथ में सभी कुछ को रिवाइज करना था, तो मैं अलग से अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहती थी राइटर पे, तो वो दो तीन क्वेश्चन मेरे यहाँ से गलत हो गए। उसके बाद ये भी पूछा जा रहा था कि एक आपको एक रचना का नाम दे देंगे, जैसे कि झूला दे दिया, और उससे पूछेंगे कि वो कविता है, कहानी है, एकांकी है, इस तरह से पूछेंगे, ठीक है। साथ में समाज से भी एक क्वेश्चन था, जी सब्जेक्ट कंसर्न की बात कर रही हूँ। विशेषण से संज्ञा का जोड़ा दिया गया था, विशेषण शब्दों से संज्ञा बनाने का, और फिर उसमें पूछा गया था कौन सा ऐसा नहीं करता है। पैराग्राफ था, बहुत ही ईजी था, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं सब्जेक्ट कंसर्न की इंग्लिश की। जो पैराग्राफ था फ्रेंड्स बहुत ही डिफिकल्ट था, मेरा इंग्लिश सब्जेक्ट है, मुझे ही डिफिकल्ट लग रहा था और बाकी को भी लग रहा होगा, ठीक है। और ये सब कुछ मैं आपको डराने के लिए ऐवें ही नहीं बोल रही हूँ, जो मेरा एक्सपीरियंस था, जैसा मुझे लगा वैसा मैं आपको बता रही हूँ। हाँ, ग्रामर ईजी थी, एनसीईआरटी की समरी नहीं पूछी गई थी, ठीक है। बात कर लेते हैं मैथ्स की। तो फ्रेंड्स मैथ्स तो जिनका बेसिक क्लियर है ना उनसे बन जाएगा। ट्वेंटी क्वेश्चन आए थे तो ट्वेंटी में से नाइन्टी क्वेश्चन मैंने आराम से बना लिए थे। और एक ये क्वेश्चन था one minus two plus three minus four plus five ऐसे करके प्लस वन फिफ्टी वन, और इसका सॉल्यूशन मुझसे नहीं हुआ, मुझे समझ में ही नहीं आ रहा था इसमें क्या लगाना है, ए पी जी पी लगानी है इसके अंदर या क्या करना है, मुझे ये समझ में नहीं आया। मैंने दो तीन बार इसको सोल्व किया, लेकिन जब मुझसे नहीं हुआ तो फिर मैंने इसके ऊपर टाइम वेस्ट करना ज़रूरी नहीं समझा, इसको मैंने छोड़ दिया था। बाकी सभी क्वेश्चन ईजी थे मैथ के, जिनका बेसिक क्लियर है ना वो ट्वेंटी आउट ऑफ ट्वेंटी बना सकता है आराम से। साथ में एक क्वेश्चन क्यूब और क्यूबॉइड से था, उनकी प्रॉपर्टीज़ दे रखी थी और इनमें से इनकी कौन सी प्रॉपर्टीज़ मैच नहीं हो रही ऐसा कुछ करके था। साथ में बोर्ड मैथ्स रूल से भी क्वेश्चन बन रहा था, सिंपल मल्टीप्लाई भी दिया हुआ था, ठीक है। और एक कैलेंडर से क्वेश्चन था कि भाई कुछ दिसंबर का दे रखा था शायद, कि दिसंबर में इस दिन ये वार था तो मार्च 2023 में क्या वार होगा, ऐसे कुछ करके था, ठीक है। उसके बाद एक बोरे से रिलेटेड क्वेश्चन था कि भाई एक इतना बड़ा कुछ दे रखा था, उसके अंदर इतने, इतना सामान आ सकता है, एक बोरे का वजन इतना है तो उसके अंदर कितने बोरे आ सकते हैं। साथ में सम विषम से क्वेश्चन थे। तो ये क्वेश्चन थे कुछ मैथ के जो मुझे याद रहे, जो मुझे मेरे दिमाग में है, मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। उसके बाद बात करते हैं ईवीएस की। तो ईवीएस भी फ्रेंड मॉडरेट थी, जो पहले पूछी जा रही थी वैसी इजी ईवीएस नहीं थी। तो आप लोग भी इतना हल्का मत लीजिए, आपका पेपर बहुत ही ईजी आएगा, ठीक है। पेपर में आने को कुछ भी आ सकता है, ईजी भी आ सकता है और मॉडरेट भी आ सकता है। मेरा जो पेपर रहा वो मॉडरेट रहा, ईजी नहीं था। टीजीटी वाला ईजी था। एनसीईआरटी थर्ड टू फिफ्थ पूछी गई थी, जो कि मैंने की हुई थी, तो वो तो मैंने अच्छे से बना ली थी। साथ में साइंस का टच भी दिया गया था, साइंस से रिलेटेड घुमा करके काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए थे। एक फ्रेंड्स एक पक्षी वाला क्वेश्चन था, वो पक्षी का मुझे नाम याद नहीं रहा और वो पक्षी मैंने पढ़ा भी नहीं था, ठीक है। उसमें पक्षी की चोंच से रिलेटेड कुछ था और शायद उस पक्षी का जो नाम है वो टै से स्टार्ट था, मुझे दिमाग में नहीं आ रहा है। अगर आप लोगों ने पेपर दिया हो तो आप लोग मुझे बताना। साथ में फ्रेंड्स क्या कर रखा था ईवीएस के अंदर ना, जो हम रीजनिंग में करते हैं ना, कथन निष्कर्ष वाले, तर्क वितर्क वाले, ऐसे क्वेश्चन दे रखे थे स्टेटमेंट बेस्ड, दो तीन दे दिए और ये इसकी सही व्याख्या करता है या नहीं करता है, इस तरह से बताओ। तो ये सब कुछ ईवीएस में था। उसके बाद बात करते हैं जनरल अवेयरनेस की। जनरल अवेयरनेस में लगभग चार क्वेश्चन तो करंट के थे, बाकी स्टेटिक के थे, चार पांच क्वेश्चन करंट के थे। करंट फ्रेंड मैंने लास्ट में बिल्कुल रिवीजन नहीं किया था, तो उसका मुझे नहीं पता मैं क्या करके आई हूँ क्या नहीं करके आई हूँ। स्टेटिक जीके की बात करते हैं तो स्टेटिक जीके में मेरे क्वेश्चन सही बन रहे थे। एक क्वेश्चन, दो, दो तीन क्वेश्चन तो शायद साइंस से रिलेटेड भी थे। एक मुझे याद आ रहा है कि जो अमीबा जो होता है उसके अंदर जो सूडोपोडिया होते हैं उनका फंक्शन क्या होता है, ये क्वेश्चन था। अब बात करते हैं कंप्यूटर की, तो कंप्यूटर में एक इनपुट आउटपुट डिवाइस से एक क्वेश्चन था, प्लोटर, टच पैड ऐसे कुछ करके ऑप्शन थे और वो क्वेश्चन था। साथ में ऑपरेटिंग सिस्टम से रिलेटेड क्वेश्चन था, यानी कंप्यूटर नॉर्मल था, ज़्यादा हार्ड नहीं था कंप्यूटर। रीजनिंग भी फ्रेंड इसमें ईजी टू मॉडरेट थी। जो मैंने पाँच नंबर की जो टीजीटी इंग्लिश वाले में जो रीजनिंग दी थी वो ईजी थी और कल वाली मॉडरेट इंग्लिश रीजनिंग थी। तो ये सब कुछ ओवरऑल मेरे एग्जाम का रहा, जो कि 24 फरवरी को इवनिंग में था। तो आप लोग ऐसे मत सोचिए कि रिवीजन करना ही छोड़ दें कि पेपर हार्ड ईजी ही आ रहे हैं। आप लोग रिवीजन करते रहिएगा जिनका भी एग्ज़ाम बचा हुआ है। आई होप आप लोगों को इस वीडियो से थोड़ी बहुत हेल्प मिली होगी। अगर आपको अच्छी लगी हो वीडियो तो लाइक कर दीजिए। चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। Thanks for watching this video.